Hi guys, this is Mona and welcome back to my another video. I hope you guys are doing well. So guys, आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ clean girl makeup tutorial. जी हाँ गाइस, ये Makeup Look काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, हर यूट्यूबर इसे क्रिएट कर रहा है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इसे क्रिएट कर लूँ। और हाँ गाइस, इस लुक को हम नो मेकअप Makeup Look भी बोल सकते हैं एंड एवरीडे Makeup Look भी बोल सकते हैं। तो चलिए let's play the video. So guys, यहाँ पे मैं सबसे पहले यूज़ कर रही हूँ बाओ का apple cider vinegar face wash to clean my face. Next मैं यूज़ कर रही हूँ good vibes का rose glow toner और उसे मैं अच्छे से अपने फेस पे स्प्रे कर लूँगी। उसके बाद मैं उसे ड्राई होने दूँगी। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ good vibes का पपाया वाला सीरम जो है, उसे मैं अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। और हाँ गाइस, इस लुक में आप जितना ज़्यादा स्किन केयर करोगे ना, उतना अच्छा आपका लुक क्रिएट होगा, बिल्कुल नेचुरल लगेगा। नेक्स्ट यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ मॉइस्चराइज़र और ये है निव्या का सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र और इसे भी मैं अपने पूरे फेस पे अप्लाई कर लूँगी। जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने काफ़ी सारा स्किन केयर स्टेप किया, पहले क्लींजिंग, फिर टोनर अप्लाई किया, फिर सीरम अप्लाई किया, उसके बाद मैंने मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी लिप बाम और ये है हिमालय का लिप बाम और ये काफ़ी ज़्यादा हिम अच्छा लिप बाम है ये हिमालय का। नेक्स्ट मैं अप्लाई करूँगी सनस्क्रीन जो है लोटस का सनस्क्रीन। अगर आप इस लुक को सुबह में कर रहे हो, डे में कर रहे हो, तो आप सनस्क्रीन ज़रूर से ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अगर आप इस लुक को नाइट में क्रिएट करोगे ना तो आप स्किप कर सकते हो सनस्क्रीन अप्लाई करना, बट आप लगा भी सकते हो, आपका जो मर्जी है वो। तो इसे मैं अच्छे से अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी और आप देख सकते हो मेरा फेस काफ़ी ज़्यादा ग्लो लग रहा है स्किन केयर करने के बाद। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ swiss beauty का पॉल वाला जो प्राइमर है ना, वो इसमें ना हल्का हल्का चमकी चमकी ग्लिटर टाइप का है, क्योंकि मैं जो लुक ये कर रही हूँ ना उसमें मुझे डुई लुक चाहिए था, मुझे मैट लुक नहीं चाहिए था, तो इस वजह से मैंने ये सिमरी वाला जो ये प्राइमर है ना वो मैंने यूज़ किया है। और ये हल्का हल्का आप देख सकते हो जहाँ जहाँ पे भी फेस का हाईलाइट पॉइंट होता है ना वहाँ वहाँ पे ये ग्लो करने लगता है। ये प्राइमर को अप्लाई करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पे दिखाया भी है, सो आप देख सकते हो कितना प्यारा सा ग्लो आ रहा है। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ प्राइमर insight का 3 इन 1 और ये सिलिकॉन बेस्ड प्राइमर है। मेरे ओपन पोर्स है ना, इस वजह से मैं इसे सिर्फ और सिर्फ अपने टी जोन एरिया पे ही अप्लाई करूँगी, पूरे फेस पे नहीं अप्लाई करूँगी, ताकि जो मेरा पोर्स है वो फिल हो जाए। और इसने काफ़ी अच्छे से पोर्स को फिल कर दिया।
नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ कलर करेक्टर और ये है insight का कलर करेक्टर। मैं बहुत थोड़ा सा ही वो जो रेड वाला जो शेड है ना उसे मैं under eyes and around my mouth में लगा के थोड़ा सा करेक्ट करूँगी, बहुत ही हल्का सा लगाऊंगी, कुछ भी हेवी नहीं करूँगी। उसके बाद एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से इसे ब्लेंड कर दूँगी ताकि वो ज़्यादा ना दिखे। उसके बाद मैं उसे करेक्ट करने के लिए मैं उसमें जो शेड है ना कंसीलर का उसे मैं अप्लाई करूँगी अपने आईलिड पे, अंडर माई ए आई। उसके बाद मैं माउथ अराउंड भी उसी शेड को लगाऊंगी। उसके बाद मैं सेम डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसे ब्लेंड कर दूंगी और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा ये क्रिएट हो गया। और मैं उससे थोड़ा थोड़ा हाई अपने फेस के हाईलाइट पॉइंट को भी मैं हाईलाइट कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप फिंगर की हेल्प से ही इसे ब्लेंड कर सकते हो, ये काफ़ी क्रीमी है, आप इजली इसे फिंगर से भी ब्लेंड कर सकते हो, बट मैं थोड़ा सा यहाँ पे स्पॉन्ज भी यूज़ कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन और ये है लैक्मे का फाउंडेशन। इसे मैं बहुत हल्का सा ही अप्लाई करूँगी। उसके बाद सेम डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं पूरे फेस पे ब्लेंड कर लूँगी। और हाँ गाइस, हम कभी भी अगर फाउंडेशन अप्लाई करें ना तो अपने ईयर और नेक को कभी भी नहीं भूलना चाहिए, हमें हमेशा अपने ईयर एंड नेक पे भी अप्लाई करना ही चाहिए। तो यहाँ पे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने ईयर पे भी, नेक पे भी और पूरे फेस पे भी। तो आप जैसा देख सकते हो मैंने यहाँ पे ब्लेंड कर लिया। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कंसीलर और ये है swiss beauty का कंसीलर और मैं बहुत थोड़ा सा ही यूज़ कर रही हूँ। मैंने मैंने ऊपर से भी कंसीलर अप्लाई कर लिया क्योंकि मुझे थोड़ा कवरेज जो है ना वो कम लग रहा था, तो इस वजह से मैंने बहुत थोड़ा थोड़ा ही अप्लाई कर लिया है अंडर माई आइज़ और bridge of my nose, forehead and around my mouth बस। उसके बाद मैं डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं इसे भी ब्लेंड कर लूँगी थोड़ा सा। उसके बाद मैं क्या करूँगी ना, इसे ब्लेंड कर उसके बाद मैं इसे सेट करूँगी with the help of loose powder, banana loose powder. जी हाँ गाइड, तो मैंने यहाँ पे ये शायद insight का लूज़ पाउडर है, उसी से मैंने अपने फेस को सेट किया है। पूरे फेस को मैं बिल्कुल भी सेट नहीं करूँगी, ओनली मैं अंडर आइज़ को मैं सेट करूँगी। उसके बाद मैं टी जोन एरिया को बस सेट करूँगी, मैं पूरे फेस को नहीं सेट करूँगी क्योंकि मुझे डूई लुक चाहिए, मुझे मैट लुक नहीं चाहिए इस वजह से। नेक्स्ट मैं यहाँ पे ब्लश के लिए अप्लाई कर रही हूँ कलर पॉप का लिपस्टिक। इसे मैं अपने बैक ऑफ हैंड पे रब कर लूँगी। उसके बाद सेम डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प पे हेल्प से मैं इसे अप्लाई कर लूँगी। आप देख सकते हो ये काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लगता है। अगर आप इस तरह से अगर आप ब्लश लगाते हो ना तो ऐसा लगता है कि आपका जो नेचुरल चिक है ना वो रेड हो है, आपने कोई ब्लश नहीं लगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा लग गया बट कोई बात नहीं है, हम इसे ब्लेंड करके अच्छे से कर लेंगे। उसके बाद मैं थोड़ा सा नोज़ एंड चिन पे भी अप्लाई कर लूँगी ताकि ये अच्छा सा लुक क्रिएट हो जाए। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ कंटोर। उसके लिए मैंने wet n wild का आई शेडो पैलेट लिया और उसमें जो ब्राउन शेड था ना उससे मैंने कंटोर किया। मुझे क्रीम कंटोर उतना नहीं पसंद है, मुझे पाउडर कंटोर पसंद है, इस वजह से मैंने पाउडर कंटोर ही किया।
और जहाँ जहाँ पे भी कंटूर किया जाता है वहाँ वहाँ पे मैं इसे अच्छे से कंटूर कर रही हूँ। नोज़ को भी मैंने कंटूर किया, फोरहेड फोरहेड को भी मैंने कंटूर किया। उसके बाद जो मैंने जो पाउडर जो बेक किया था ना उसे मैं रिमूव कर लूँगी, जो भी एक्सेस पाउडर था उसे मैं रिमूव कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं यहाँ पे आईब्रो को फिल करने के लिए यूज़ कर रही हूँ hilary rhoda का आईब्रो पेंसिल और मैं बिल्कुल नेचुरली फील करूँगी, कुछ भी एक्स्ट्रा लाइन नहीं फील करूँगी, हार्ट्स कुछ भी नहीं, बहुत हल्का हल्का ही लाइट हैंडेड मैं इसे फिल कर लूँगी। उसके बाद मैं उस कोम से मैं उसे ब्रश कर लूँगी। हाइलाइटर के लिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है wet n wild का हाइलाइटर और ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट हाइलाइटर है, ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा हाइलाइटर है, आप इसे एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो जहाँ जहाँ पे भी हाईलाइट किया जाता है वहाँ वहाँ पे मैं हाइलाइटर अप्लाई कर ली हूँ। नेक्स्ट मैं यूज़ कर रही हूँ insight का सेटिन स्प्रे मेकअप फिक्सर और इसे मैं अच्छे से अपने पूरे वेस्ट को सेट कर दूँगी और ये काफ़ी अच्छा सेटिन स्प्रे है, ये पूरा मेकअप को सेट कर देता है काफ़ी अच्छे तरीके से। नेक्स्ट मैं यहाँ पे आई लुक के लिए मैं यूज़ करूँगी हुडा ब्यूटी का new nude eye shadow palette और उसमें जो ब्राउन सेट था ना उसे मैंने लिया and as transition shade crease पे अप्लाई कर लिया, हल्का हल्का बिल्कुल थोड़ा थोड़ा, और सेम कलर को मैंने अपने वाटर लाइन पे भी, लोअर लैश लाइन पे भी अप्लाई कर लिया। तो इसके बाद मैं क्या करूँगी, उसमें जो वो सेट था ना उसे मैंने अपने आईलिड पे अप्लाई कर लिया, हल्का सा ही, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं। मैं आई लुक कुछ भी हेवी नहीं रख रही हूँ, बहुत हल्का रख रही हूँ। और उसके बाद हम यूज़ करेंगे आई लैश कर्लर, आई लैश को कर्ल कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी मस्कारा और ये है swiss beauty का मस्कारा और ये काफ़ी ज़्यादा मस्कारा है। मैं इसका दो कोट लगाऊंगी और आप देख सकते हो इसका लेंथ जो है आई लैश का काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। यहाँ पे आप आई लुक देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा सिंपल आई लुक है। सो गाइज़ ये आई लुक काफ़ी ज़्यादा सिंपल था, आप इसे एवरीडे लुक के लिए ज़रूर से ज़रूर क्रिएट कीजिएगा। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लिपस्टिक और ये है insight का लिपस्टिक, जो न्यूड सेट था ना उसे मैंने अप्लाई किया और ये काफ़ी ज़्यादा प्यारा सेट था। ये सेट मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और इस लुक पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा जा रहा था, तो इसे मैंने अप्लाई कर लिया। आप देख सकते हो कितना प्यारा सा शेड है ये। और लास्ट में मैं इनर कॉर्नर को हाईलाइट कर रही हूँ with the same highlighter Wet n Wild का और यहाँ पे हमारा Makeup Look होता है कंप्लीट। सो गाइस अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.